एकुमकार सत्यनाम करता पुरक निर्पो निर्पेलकाल मुरत अजनी सैपंग गुरुप्रसाच जप आसच जुगा सच है भी सच नानक भोसी भी सच सबसे पहले तो आप सभी को इस वर्ष होने वाले गुरुपर्व गुरुपूरव गुनानक देव जी की जनती की हारतिक शुप कामना है मैं रंगीता शर्मा स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल वंड्रेस मास्टर में आज हम जानेंगे गुनानक जनती क्यों मनाई जाती है इस वर्ष गुनानक जनती 19 नवंबर 2021 को शुक्रवार के दिन बड़ी धुमधाम से मनाई जाएगी कुछ दिन पहले ही साथियों प्रभात फेरिया निकलनी शुरू हो जाती है और पूरे वाता वर्ण में वहे गुरू वहे गुरू वहे गुरू का उचारन शुरू हो जाता है बेदी कुल के दीपक सिक्धरम के प्रवक्ता समाज सुधारक एक संत एक कवी ईश्वर सुरू गुर्णानक जी को शत शत नमन गुर्णानत देव जी का चन पाकिस्तान में लहौर में तलबंटी नामक काउं में हुआ था सन 1469 में महिता कालुजी के घर कार्तिक पूर्णिमा के दिन गुर्णानत देव जी का जन्म हुआ था इस स्थान पाकिस्तान में है और इस स्थान को ननकाना साहब कहा जाता है उनकी माता जी का नाम त्रिपता जी था और उनकी बहन नानकी उनसे इतना प्यार करती थी कि काटा नानक जी को लगता था और दर्द नानकी को होता था वहे खुरू जी गुंनानत देव जी ने हमें कई शिक्षा दिये हैं उन में से कुछ शिक्षा अगर हम अपने जीवन में अपनाते हैं तो हर इंसान का जीवन सुख में बन सकता है सबसे पहले तो गुनानक देवजी कहते हैं एकोंकार यानि परमात्मा एक है परमात्मा का स्वरोग एक है दूसरा हमें हक की कमाई खानी चाहिए हक यानि मेहनत की कमाई खानी चाहिए हमें हमेशा परपकार करना चाहिए अपने जीवन से एहंकार लोग मों को निकाल देना चाहिए गुनानत देव जी कहते हैं हमेशा अपनी कमाई का दस्वन्त जरूर दो यानि जो भी आप अपनी मेनत की कमाई करते हो उसका दस्वन्त दस्वा हिस्सा समाज को आगे बढ़ाने में और परुपकार के रूप में जरूर दो गुनानत देव जी की शिक्षाओं के अनुसार अगर हम अपना जीवन यापन करते हैं तो हमेशा हमारा जीवन सुख में बन सकता है गुनानत देव जी एक ऐसे देवे स्वरूप प्रमात्मा है जिनकी पच्चिनों पर चल कर हम अपने जीवन को एक सही मात पर ले जा सकते हैं वाहिकुरुजी दा खालसा वाहिकुरुजी दी फते सबनों एक वारी गुनानत जनती दी लख लख वधायां अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो आप लाइक का बटन तबाएं सब्सक्राइब का बटन तबाएं और बैल आइकन पे प्रेस करें टाकी आगे भी मैं जो ये वीडियो बना कर लाओ उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले एक पारी दुबारा सभी को गुनानत जनती की लख लख वधायां प्रमात्मा सब पे अपनी कृपा दिश्री बनाते हुए सबके जीवन में मेर बरा हाथ बनाए रखे वाह गुरूची वाह गुरूची वाह गुरूची